जय हिंद, मैं हूं डॉक्टर Ashutosh Pandey और आज हम बात करने वाले हैं Project Tiger की, जिसकी शुरुआत की गई थी 1973 में। चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में बताए जाने वाले जो कंटेंट है उनका सोर्स है project tiger dot N I C dot in. तो अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो पहले तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ-साथ में अगर आपको इन्फॉर्मेशन काम की लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अभी जो शेर होता है ना, ये भारत का राष्ट्रीय पशु है, टाइगर। लेकिन जो हमारे राजे रजवाड़े हुआ करते थे उन्हें शिकार खेलने का बड़ा शौक हुआ करता था और शेर को मार देना अपने आप में वो बहादुरी का मिसाल समझते थे, पता नहीं कैसे बट समझते थे। तो 1973 में भारत सरकार ने पहली बार Project Tiger लॉन्च किया और वो चाहते थे कि भारत में जो ये भारत का राष्ट्रीय पशु है उसकी सुरक्षा की जा सके, तो उसके लिए ये कदम उठाए गए। उस समय 9 जगहों पर Tiger Reserves बनाए गए थे, जो 2021 के February महीने तक या जिस दिन तक ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है अप्रैल में, तब तक भारत में 51 यानी 51 Tiger Reserves बन चुके हैं। ये लगभग भारत की टोटल क्षेत्रफल का 2.21% या उससे थोड़ा ज़्यादा है। Tiger Reserves core buffer strategy पर काम करते हैं। कोर buffer strategy क्या होती है? भारत में किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व में अगर आप देखो तो मान लो ये बायोस्फीयर रिजर्व है और उसको मैं इस तरीके से दिखाऊं तो ये बिल्कुल सेंटर का जो एरिया है वो हुआ, उसके बाहर और फिर उसके बाहर इस तरीके से अगर हम देखें तो जो बिल्कुल सेंटर का एरिया है उसे हम बोलेंगे कि ये कोर जोन है, कोर है। जो बीच का एरिया है इसे हम बोलेंगे ये बफर है, बफर जोन। और जो पेरिफेरल और आउटर पेरिफेरल या बाहर का जो जोन है उसे हम ट्रांजिशन जोन बोलते हैं। ठीक है, तो जो कोर एरिया है Tiger Reserves, Tiger Reserve के अंदर वो ही बेसिकली ज़्यादा महत्व का होता है। और इस कोर एरिया को हम जनरली किसी, ये जो कोर एरिया है इसको हम टाइगर के लिए कंजर्व करने के लिए नेशनल पार्क या सेंचुरी का भी रूप दे देते हैं। देखो बायोस्फीयर रिजर्व में या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में किसी भी एनिमल के लिए ऐसा किया जा सकता है, लेकिन हम स्पेसिफिकली अगर Tiger Reserves की बात करें तो इसका जो कोर जोन होगा वो Tiger Reserve का जो कोर जोन होगा वो क्या होगा, नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो सकता है स्पेसिफिकली या स्पेशली फॉर द tigers. ठीक है, जो बफर जोन होगा वो या पेरिफेरल एरिया है ट्रांजिशन जोन का या बफर जोन का, ये मिक्स्ड मिक्स होगा फॉरेस्ट या नॉन फॉरेस्ट एरिया का, और इसे हम मल्टीपल यूज एरिया की तरह से ट्रीट करते हैं। तो देखो पर्पस क्या है यहाँ पर, एम क्या है कि हम एक्सक्लूसिव टाइगर एजेंडा को देख रहे हैं कोर एरिया में, और जो ट्राइबल लोग रहते हैं वहां पर उनकी जो ज़रूरतें हैं, इमारती इमारती नहीं बल्कि और लकड़ियों की, जैसे आ, वो लकड़ियों का यूज़ करते हैं खाना बनाने के लिए ईंधन के तौर पे, तो उस ईंधन को या उस लकड़ी को भी या और भी जो जंगल से जो प्रोड्यूस लेते हैं लोग, खासतौर पे जो लोकल पॉपुलेशन है, वो बफर जोन या फिर आगे की ट्रांजिशन ट्रांजिशन जोन से वो ले सकते हैं। जो Project Tiger है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होता है और ये Ministry of Environment Forest and Climate Change के अंडर में चल रहा है। ये सेंट्रल असिस्टेंस देता है टाइगर स्टेट्स को टाइगर कंजर्वेशन के लिए, जो कि डेजिग्नेटेड Tiger Reserves जहां पर भी हैं। अट्ठारह ऐसे स्टेट्स हैं भारत में जो टाइगर स्टेट्स कहे जाते हैं। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ये एक स्टैचुरी बॉडी है जो इसी मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है और ये एक सुपरवाइजर का काम कर रही है या कोऑर्डिनेट कर रही है इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट को। और जो रूल एंड नॉर्म्स ये फॉलो करती है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अकॉर्डेंस में होता है। अब इसके अंदर कुछ टेक्निकलिटीज हैं, जैसे जो एडीजी होगा Project Tiger का या उसके जो ऑफिसर्स हैं वो एनटीसीए के साथ साथ काम करते हैं, और रीजनल ऑफिसेज भी कुछ बनाए गए हैं, रिसेंटली भी कुछ ऐड किए गए बेंगलुरु और गुवाहाटी और नागपुर के अंदर, जो यहाँ पर इस तरीके से Tiger Reserve में काम करते हैं। तो एक थोड़ा सा एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर मैंने बताया आपको। बात करते हैं Tiger Census की, जो भारत में हर चार साल के अंतराल पे हो रहा है सन 2006 से। और ये करता कौन है? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी इसे हर साल या हर चार साल में कंडक्ट करती है। 2006 में पहली बार हुआ, फिर 2010 में, 2014 और अब 2018 में, जो लेटेस्ट है वो 2018 में हुआ था। देखो 2014 में जो हुआ उसमें टाइगर की पॉपुलेशन बताई गई 2226 और 2010 में ये संख्या बेहद कम थी, 1706 टाइगर्स हुआ करते थे। ठीक है, लेकिन जो फोर्थ Tiger Census था जो रिसेंटली हुआ 2018-19 में, उसमें टाइगर का नंबर है वो बढ़ गया और बढ़कर कितना हो गया 2967। तो 2014 में 2226 था और बढ़कर 2967 हुआ। एक 741 बाघों में बढ़ोतरी देखी गई, नंबर इनका बढ़ा, लगभग 33% इंक्रीज पिछले चार सालों में हमने देखी है।
तो अभी यहाँ बात करते हैं कि डिफरेंट रीजन्स में किस तरीके से टाइगर का नंबर बढ़ा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि चार डिफरेंट कलर्स या पांच डिफरेंट कलर्स में आपको दिखाया जा रहा है, रेड, ग्रीन, येलो, ग्रे और ब्लू में। जो रेड है वो सेंट्रल इंडियन लैंडस्केप की हम बात कर रहे हैं और ईस्टर्न घाट्स की बात कर रहे हैं। इसमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान के रीजन्स को शामिल किया। और आप देख सकते हो कि ये रेड वाला 2006 में 601 बाघ थे यहाँ पर, जो बढ़कर अब 1033 हो गए हैं। तो काफ़ी ज़्यादा स्टीप चेंज यहाँ हमें देखने को मिला है। 688 से 1033 हुए पिछले चार सालों में। तो सबसे बड़ी जंप हमें सेंट्रल इंडियन लैंडस्केप रीजन में और ईस्टर्न घाट में देखने को मिली है। ठीक है, इसी तरह से वेस्टर्न घाट है, ग्रीन कलर में शो कर रहे हैं। इसके अंदर वेस्टर्न घाट का एरिया गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु को शामिल किया गया। इनकी संख्या 402 से 981 तक बढ़ी 2006 की तुलना में 2018 में। येलो कलर में जो आप यहाँ देख पा रहे हो ये शो कर रहा है शिवालिक हिल्स, गंगा के मैदान, बिहार, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश को। तो आप देख सकते हो दो सौ संतानवे से ये बढ़कर 646 हो गया है 2006 और 2018 में। ठीक है, ये जो ग्रेइश कलर में आपको नजर आ रहा है ये नॉर्थ ईस्टर्न हिल जो ब्रह्मपुत्र प्लेन है असम के, इसके अलावा अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश, असम, मिजोरम, नागालैंड और नॉर्थ वेस्ट बंगाल। तो आप देख रहे हो ये 100 से 219 हुआ है पिछले 2006 की तुलना में 2018 तक। आप नीचे यहाँ एक्स एक्सिस पर देख सकते हो, नंबर्स टोटल बताए गए हैं इन सबके। जो ब्लू कलर से लास्ट में शो किया गया है 70 से 88 हुआ, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं नजर आ रहा है यहाँ पर क्योंकि पहले ही संख्या बेहद कम थी। ये है सुंदरबन का। ठीक है, तो यहाँ पर बांग्लादेश ने भी साथ दिया था भारत का, क्योंकि ये, अ, सुंदरबन जो है वो थोड़ा बहुत बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश के साथ। ठीक है, बात करते हैं जो फोर्थ Tiger Census 2018 में हुआ उसकी कुछ खास जो बातें हैं उसके बारे में। 2018 का जो Tiger Census था उसके अंदर टेक्नोलॉजी का यूज किया गया, एक मोबाइल ऐप का यूज किया गया जिसे हम M-STrIPES कहते हैं, जिसके बारे में मैं आपको थोड़ा और डिटेल में थोड़ी देर में बताऊंगा। तो पहली बार इसका यूज किया गया था टाइगर को गिनने के लिए। दूसरा फोकस जो था 2018 के सेंसस में वो था नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया के स्टेट्स को भी इंक्लूड किया गया। इससे पहले नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स को किसी भी सेंसस में भारत में टाइगर के लिए इंक्लूड नहीं किया गया था, बट 2018 में पहली बार ऐसा किया गया।
पहली बार जो हमारे पड़ोसी देश हैं भूटान, नेपाल और बांग्लादेश, उन्होंने भी इन संख्याओं को जोड़ने में मदद की हमारी, क्योंकि ये जो Tiger Reserves हैं कई बार ये बॉर्डर्स, इंटरनेशनल बॉर्डर्स पर भी हो सकते हैं और कुछ टाइगर्स जो है वो उधर भी हो सकते हैं। तो टोटल, और वो इधर उधर आते जाते रहते हैं, इसलिए उनका टोटल नंबर यहाँ पर काउंट किया गया। भूटान, नेपाल और बांग्लादेश ने भी इसमें हमारी मदद की। बात करें अगर इंटरनेशनल टाइगर डे की, तो ये 29 जुलाई को मनाया जाता है। कैसे डिसाइड किया गया? तो पहली बार 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में टाइगर समिट हुई और उसमें ही ये डिसाइड किया गया कि अब 29 जुलाई को टाइगर डे मनाया जाएगा हर साल। M-STrIPES जो है, इसका अगर हम देखें तो ये मतलब होता है monitoring system for tigers, intensive protection and ecological status. अगर हम नंबर ऑफ tigers की बात करें तो भारत में कर्नाटका ऐसा राज्य है जहां सबसे अधिक टाइगर पाए जाते हैं और दूसरे नंबर पर है हमारा उत्तराखंड। अच्छा, जो M-STrIPES होता है इसमें बेसिकली दो कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है field based protocol for patrolling, law enforcement, recording wild life crimes और इकोलॉजिकल मॉनिटरिंग करता है। दूसरा जो है वो है कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर जो स्टोरेज, रिट्राइवल, एनालिसिस और रिपोर्टिंग करेगा डेटा की। अगर हम बात करें उत्तराखंड की तो उत्तराखंड में दो Tiger Reserves हैं, ठीक है। जो उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो यहाँ दो Tiger Reserves हैं। पहला जो था, जो सबसे पहले डेजिग्नेट किया गया था, वो था कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट या कॉर्बेट Tiger Reserve, ठीक है। Corbett, Jim Corbett national park भी है और कॉर्बेट Tiger Reserve पहला था। और दूसरा है Rajaji national park, Rajaji national park जो 2015 से Tiger Reserve की कैटेगरी में चला गया। 2015 में इसे Tiger Reserve बनाया गया। काजीरंगा नेशनल पार्क को 2006 में Tiger Reserve बनाया गया। अब बात करते हैं फोर्टी नाइन्थ Tiger Reserve कौन सा है अपने देश का, क्योंकि लास्ट तीन ये हैं, इनको हमें याद रखना चाहिए। तो जो 49 Tiger Reserve था वो था ओरांग नेशनल पार्क। कहाँ है ये ओरांग नेशनल पार्क? तो ओरांग नेशनल पार्क जो है वो आसाम में है। जो 50वां नेशनल पार्क था वो है कमलांग नेशनल पार्क जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। जो इक्यावनवां नेशनल पार्क है वो है श्री विल्लीपुथुर मेगामली Tiger Reserve, तमिलनाडु में सिचुएटेड है। भारत का जो सबसे बड़ा Tiger Reserve है वो है Nagarjuna Sagar Srisailam Tiger Reserve, Nagarjuna Sagar Srisailam.
Tiger Reserve मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है। ये भारत का सबसे बड़ा है, तीन हज़ार दो सौ छियानवे दशमलव तीन एक किलोमीटर स्क्वायर ये आंध्र प्रदेश में आता है और 2611 किलोमीटर के लगभग ये तेलंगाना में आता है, ठीक है। तेलंगाना में इसे अमराबाद Tiger Reserve भी कह देते हैं। बांदीपुर Tiger Reserve में अब ड्रोन से मॉनिटरिंग की जा रही है tigers की। ये जो पेंच Tiger Reserve है ये 90% मध्य प्रदेश में आता है और इसका 10% एरिया महाराष्ट्र में आता है। तो I hope आपको ये बातें समझ में आई होंगी। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।